पाँच सितंबर को भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि को हल षष्ठी, हल छठ के रूप में मनाया जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार इसी पावन तिथि पर श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी का जन्म हुआ था। हल षष्ठी तिथि के दिन त्रिपुष्कर योग, रवि योग और सर्वार्थ सिद्धि जैसे कई शुभ योग भी बन रहे हैं, जिससे इस दिन का महत्व काफ़ी बढ़ गया है। आज के दिन आपको शहद का बहुत ही अचूक उपाय करना है। उपाय को समझाने का पूरा प्रयास करूंगी। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आपको यह उपाय प्रदोष काल के समय करना है। प्रदोष काल का जो समय रहेगा वह शाम को छः बजकर चौंतीस मिनट से शुरू होकर रात्रि में आठ बजकर पचास मिनट तक रहेगा। इस समय आपको ये उपाय करना है। ध्यान से समझना आपको करना क्या है। आपको एक तांबे के पात्र के अंदर शुद्ध जल लेना है, साथ में लेना है एक टुकड़ा गुड़ और थोड़ा सा आधा चम्मच आपको शहद लेना है और साथ में लेने हैं माटी के दो गोल बाती के दीपक। इन दोनों दीपक के अंदर आपको देसी गाय का घी ही भरना है। सब सामग्री को लेकर आपको जाना है भगवान शिव के मंदिर में। सबसे पहले तांबे के पात्र के अंदर जल भरा हुआ है, उसके अंदर एक टुकड़ा गुड़ का डाल दें और उस गुड़ मिश्रित जल से आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र का जाप करते हुए। अब आपको माता पार्वती के हस्त कमल के वहाँ पर हाथ रख के आपकी जो भी मनोकामना है, विवाह संबंधित या संतान संबंधित कोई भी परेशानी है या आपकी जो भी मनोकामना है वह बोलनी है। अब आपको आपके सीधे हाथ की चिटली उंगली के पास वाली अनामिका उंगली पर शहद लगाएंगे और माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर आपको ओम बनाना है। ओम बनाते समय वापस आपकी जो भी मनोकामना है वो आपको बोलनी है और भगवान शिव के शिवलिंग के सामने आपको घी का एक दीपक प्रज्वलित कर देना है और वहीं पर बैठकर आपको ओम उमा शंकराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। पहला ओम आपने अशोक सुंदरी वाले स्थान पर बना दिया। अब आपको बेलपत्र के पेड़ के पास जाना है और पेड़ पर आपको शहद से ओम बनाना है और साथ में आपको वहाँ पर दीपक को प्रज्वलित कर देना है। वहाँ पर भी आपको ओम गौरी शंकराय नमः का जाप करना है और आपकी जो भी मनोकामना है वह आपको वहाँ पर भी बोलनी है। तो यह सुंदर सा दो ओम वाला और दो दीपक वाला आपको ये उपाय जरूर करना है और आपकी जो भी मनोकामना है वह निश्चित ही परिपूर्ण हो जाएगी। वीडियो के माध्यम से उपाय को समझाने का पूरा प्रयास किया। अगर फिर भी कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना। हर हर महादेव। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।